IDFC first bank दिग्गज बैंकों में से एक है। अगर आप अपना एक ऐसा सेविंग अकाउंट ओपन करना चाहते हैं जहां पर आपको mobile banking, internet banking, SMS alert, free debit card, chequebook की सुविधा देखने को मिल जाए, तो ऐसे में आप इस बैंक की ओर जा सकते हैं। ये बैंक आपको जीरो फीस के अंतर्गत आपको सेविंग अकाउंट ओपन करने की सुविधा देता है, जहां पे आपको किसी भी तरह का कोई भी चार्ज नहीं देना होता। बिना ब्रांच जाए घर बैठे अपने स्मार्टफोन के माध्यम से इस बचत खाते को कैसे ओपन करेंगे, साथ ही साथ मैं आपको ये भी बताऊंगा क्या आपको 2024 में इस बैंक खाते की ओर जाना चाहिए या फिर नहीं, सब कुछ बताऊंगा। इसलिए इस वीडियो को जरूर से जरूर एक लाइक कर दीजिएगा। पहली बार इस चैनल पर विजिट करें तो मेक श्योर चैनल को भी सब्सक्राइब अवश्य कर दीजिएगा। IDFC first bank में आप अपना सेविंग अकाउंट ओपन करने के लिए सबसे पहले आपको इसकी ऑफिशियल वेबसाइट को ओपन कर लेना है। जस्ट इस तरीके से जैसे ही आप ऑफिशियल वेबसाइट को ओपन कर लेंगे, इसके बाद थोड़ा सा इस तरीके से पेज को नीचे को स्क्रॉल करेंगे तो यहाँ पे आपको सेविंग अकाउंट का ऑप्शन देखने को मिल जाता है। सबसे पहले मैं आपको इस अकाउंट के बारे में जानकारी बता देता हूँ। यहाँ पे बताइए कि आप इंजॉय जीरो फीस बैंकिंग के साथ आपको सेविंग अकाउंट की फैसिलिटी यहाँ पे दी जाती है। साथ ही साथ यहाँ पे बताइए कि आप आसानी से आप इस अकाउंट को ओपन कर सकते हैं। यहाँ पे यदि बात की जाए तो जीरो चार्ज लगने वाले हैं। I M P S, R T G S, debit card, S M S alert और भी कई सारी सुविधाओं के लिए आपको कोई भी चार्ज नहीं देना होता। 7.25% तक का यहाँ पे आपको ब्याज मिलता है, जो कि आपका जितना भी आप इसमें बैलेंस रखेंगे उस पर ऑटोमेटिक हर महीने आपके बैंक खाते में ऐड होता चले जाएगा। यहाँ पे आपको हाईएस्ट परचेज लिमिट 6 लाख रुपए तक की मिलती है। एटीएम से पैसे आप विड्रॉल कर सकते हैं 2 लाख रुपए तक। तो ये सभी सुविधाओं का लाभ आप यहाँ से ले सकते हैं। यहाँ पे आपको मॉडर्न क्लासिक डेबिट कार्ड मिलता है, जिसकी सहायता से आप ऑनलाइन शॉपिंग कर सकते हैं, लाइफस्टाइल के लिए इस अकाउंट का इस्तेमाल कर सकते हैं, अपने दैनिक ज़रूरतों को पूरा करने के लिए इसका इस्तेमाल कर सकते हैं। साथ ही साथ यहाँ पे आपको पर्सनल एक्सीडेंटल इंश्योरेंस 1 करोड़ रुपए तक का यहाँ पे देखने को मिल जाता है। और साथ ही साथ जो भी आप यहाँ पे पैसे वैसे रखेंगे 7.25% तक का ब्याज तो यहाँ पे मिलता ही है। यहाँ पे जीरो फीस बैंकिंग होने वाली है। सभी चीज़ों पे डिमांड ड्राफ्ट हो या फिर एटीएम से पैसे विड्रॉल करने हो, एसएमएस अलर्ट हो, एनईएफटी हो, आईएमपीएस हो, तो किसी के लिए भी आपको कोई भी चार्ज नहीं देना होता। जो भी आपका ब्याज बनेगा हर महीने आपके बैंक खाते में ट्रांसफ़र कर दिया जाएगा। आपको कॉम्पिटिटिव इंटरेस्ट रेट की यहाँ पे सुविधा भी देखने को मिल जाती है। फ्री आप अनलिमिटेड एटीएम से विड्रॉल कर सकते हैं। जो भी आपके नज़दीकी IDFC first bank का एटीएम मौजूद होगा वहाँ पे जा कर के आप वहाँ से पैसे विड्रॉल कर सकते हैं। IDFC first bank की तरफ से आपको क्लास डेबिट कार्ड की सुविधा भी देखने को मिल जाती है, जिसकी सहायता से आप इस अकाउंट का इस्तेमाल कर सकते हैं। यहाँ पे आपको हाईएस्ट इंटरेस्ट रेट तो मिलता ही है, साथ ही साथ आपको यहाँ पे डिस्काउंट एंड कैशबैक ऑफर भी देखने को मिल जाएंगे। इसके अलावा यहाँ पे आपको user friendly digital banking platform की सुविधा दी जाती है। इस बचत खाते को आप इसकी मोबाइल एप्लीकेशन और वेबसाइट के माध्यम से इसका इस्तेमाल करना शुरू कर सकते हैं। ट्वेंटी फोर सेवन आपको यहाँ पे कस्टमर सपोर्ट की सुविधा भी दी जाती है। कौन-कौन इस बचत खाते को ओपन कर सकता है, सबसे पहले मैं आपको बता देता हूँ। अगर आप एक भारतीय नागरिक हैं, आपकी उम्र 18 साल से अधिक है, आपके पास में आधार कार्ड, पैन कार्ड मौजूद है, स्मार्टफोन मौजूद है जिसमें इंटरनेट कनेक्शन मौजूद है, तो ऐसे में इस अकाउंट को ईजी प्रोसेस के माध्यम से ओपन किया जा सकता है। तो यहाँ पे डॉक्यूमेंट बात की जाए तो आधार कार्ड, पैन कार्ड का होना ज़रूरी है। तो खाता खोलने के लिए आपको क्या करना है, यहाँ पे ओपन सेविंग अकाउंट का एक सेक्शन है, इस पर आपको क्लिक कर देना है। जैसे ही आप इस पर क्लिक करेंगे एक नया पेज यहाँ पे रिडायरेक्ट किया जाएगा। यहाँ पे अकाउंट ओपन करने के लिए <clears throat> आपको अपना मोबाइल नंबर यहाँ पे आप एंटर करेंगे। जो भी आपका मोबाइल नंबर है कुछ इस तरीके से अपना मोबाइल नंबर यहाँ पे आपको एंटर कर लेना है। इसके बाद आपको नीचे की तरफ आपको डेट ऑफ बर्थ से सिलेक्ट कर लेना है। जो भी आपका डेट ऑफ बर्थ है वो आपको यहाँ पे कैलेंडर से सिलेक्ट कर लेना होगा, जस्ट इस तरीके से। इसके बाद यहाँ पे आपको अपना ईमेल आईडी यहाँ पे दर्ज कर लेना है। जस्ट जो भी आपका ये पर्सनल ईमेल आईडी है वो आप यहाँ पे आप एंटर कर लेंगे। जैसे आप अपना ईमेल आईडी यहाँ पे एंटर कर लेते हैं, इसके बाद आपको अपना पैन कार्ड नंबर यहाँ पे एंटर कर लेना है। नीचे की तरफ आपको अपना 12 अंकों का जो भी आधार कार्ड नंबर है उसे यहाँ पे आप एंटर करेंगे और देन आपको गेट ओटीपी वाले ऑप्शन पर क्लिक कर देना है। इसके बाद यहाँ पे कुछ प्रोसेसिंग होना स्टार्ट हो जाती है। प्रोसेसिंग कंप्लीट होने में 1 से 2 मिनट का टाइम लगेगा। आपका जो भी रजिस्टर्ड मोबाइल नंबर होगा, जो आधार कार्ड से लिंक होगा, वहाँ पे एक ओटीपी भेजा जाएगा 6 अंकों का। उस ओटीपी को आपको यहाँ पे एंटर करना होगा। यदि ओटीपी आपके मोबाइल नंबर पर नहीं आता तो ऐसे में आपको यहाँ पे रीसेंड ओटीपी करके सेक्शन देखने को मिल जाएगा, इस पर आपको क्लिक कर देना है। तो ओटीपी हमारा आ चुका है, हम यहाँ पे ओटीपी सेक्शन के अंदर ओटीपी एंटर कर देते हैं। नीचे की तरफ आपको वेरीफाई आधार करके एक ऑप्शन देखने को मिल जाएगा। अब आपका यहाँ पे आधार वेरिफिकेशन कंप्लीट हो जाता है। जैसे ही आप इन कंप्लीट कर लेते हैं इन स्टेप्स को, तो इसके बाद आप जैसे ही आप वेरीफाई आधार पर क्लिक करेंगे, इसके बाद यहाँ पे दोबारा से कुछ प्रोसेसिंग होना स्टार्ट हो जाती है। प्रोसेसिंग होने में यहाँ पे भी थोड़ा सा टाइम लगता है, इसलिए आपको यहाँ पे इंतज़ार कर लेना है। इसके बाद यहाँ पे आपका कम्युनिकेशन एड्रेस और परमानेंट एड्रेस यदि सेम है तो यहाँ पे नीचे की तरफ आपको एक चेक बुक देखने को मिल जाता है। तो जस्ट आपको इस चेक बॉक्स पर क्लिक कर देना है यदि आपका सेम एड्रेस है, और यदि एड्रेस सेम नहीं है तो address line 1, state, city, pin code, ये सभी जानकारी आपको यहाँ पे एंटर करनी होगी। हमारे केस में सेम एड्रेस है हमारा कम्युनिकेशन एड्रेस और परमानेंट एड्रेस। इसके बाद आपको यहाँ पे ऑक्यूपेशन से सिलेक्ट कर लेना है। आप स्टूडेंट है, सैलरीड पर्सन है, जो भी आप काम करते हैं, जस्ट आप इस एरो वाले सेक्शन पर क्लिक करेंगे, उसे आप यहाँ पे चूज़ कर लेंगे। तो देख सकते हैं यहाँ पे एरो पर क्लिक करने के बाद बहुत सारे ऑप्शन देखने को मिल जाती है। यहाँ से आप स्टूडेंट है तो स्टूडेंट चूज़ कर लेंगे, हाउस वाइफ है तो हाउस वाइफ चूज़ करेंगे, अगर आप जॉब करते हैं तो सैलरी यहाँ पे चूज़ कर लेंगे।
यहाँ पे आपको चूज़ कर लेना हो कि सोर्स ऑफ इनकम आपको पैसे कैसे मिलते हैं, सैलरी से, फैमिली वेल्थ से या फिर सेविंग से, तो वो आपको यहाँ पे एंटर कर लेना है। तो कुछ बेसिक बेसिक से स्टेप्स होते हैं जिनको आप इजी ओपन करने के लिए यहाँ पे आप एंटर कर सकते हैं। अपनी ग्रोस इनकम एंटर करेंगे, यानी कि आप साल भर में कितना कमा लेते हैं वो यहाँ पे जस्ट आपको एंटर कर लेना है। जितना भी आपकी इनकम हो जाती है साल भर में वो आप यहाँ पे एंटर कर लेंगे। नीचे की तरफ आपको कंपनी का नाम देखने को मिल जाता है। जिस भी कंपनी में अभी आप करंट में काम कर रहे हैं वो कंपनी आप यहाँ पे आप एंटर कर लेंगे। आप यहाँ से कोई भी एंटर कर सकते हैं कंपनी, जैसे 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 मैं एंटर कर रहा हूँ आप भी एंटर कर लेंगे। इसके बाद आपको अपना मदर्स का फुल नेम एंटर करेंगे। यहाँ पे दो तरह के अकाउंट देखने को मिल जाते हैं। यहाँ पे साफ-साफ बताया गया कि यहाँ पे आपको एवरेज मंथली बैलेंस मेंटेन करने होंगे। देख सकते हैं यहाँ पे जीरो चार्जेस के साथ आपको यहाँ पे अकाउंट मिलेगा, लेकिन यहाँ पे एक ही शर्त है कि आपको दस हज़ार रुपये यहाँ पे मेंटेन करने होंगे या फिर पच्चीस हज़ार रुपये मेंटेन करने होंगे। तो हमने यहाँ पे गाइज़ अभी दस हज़ार रुपये वाला अकाउंट है उसी को सिलेक्ट करने वाले हैं, क्योंकि इसी में हमारे बहुत सारे बेनिफिट यहाँ पे मिल रहे हैं। तो हम जस्ट इस वाले ऑप्शन को क्लिक कर लेंगे। मैंने अभी तक आपको जीरो बैंकिंग यहाँ पे चार्ज बताया, ना कि मैंने यहाँ पे जीरो बैलेंस अकाउंट बोला है। आप ध्यान रखना, बहुत सारे लोग बाद में कमेंट करते हैं। यहाँ पे जो भी टर्म्स ऑफ कंडीशन है इनको रीड करेंगे एक बार, इस पर क्लिक करेंगे और देन आपको proceed to open account just आपको इस पर क्लिक कर देना है। तो अभी हम ये सभी डिटेल एंटर कर लेते हैं और देन नीचे की तरफ इस टर्म्स ऑफ कंडीशन है, इस चेकबॉक्स पर क्लिक कर लेंगे और देन नीचे की तरफ इस प्रोसीड टू ओपन अकाउंट इस वाले सेक्शन पर हमें आपको क्लिक कर देना है। जैसे ही आप इस पर क्लिक करेंगे आप वीडियो के वाई सी पेज पर यहाँ पे भेजा जाएगा। यहाँ पे कंग्रेचुलेसन का मैसेज देखने को मिल जाएगा। आपका कस्टमर आईडी और अकाउंट नंबर आपको सीधे सीधे यहाँ पे मिल जाता है। आप चाहे तो यहाँ पे इस अकाउंट का इस्तेमाल यहीं से करना स्टार्ट कर सकते हैं, जिसकी वैलिडिटी केवल एक वर्ष होगी। आप यहाँ से वीडियो के वाई सी करने के बाद इस अकाउंट को लाइफ टाइम के लिए इस्तेमाल कर सकते हैं, जिसके लिए आपको इस अकाउंट की यहाँ पे के वाई सी कंप्लीट करनी होगी। जैसे ही आपके अकाउंट की के वाई सी कंप्लीट हो जाती है, इसके बाद वेलकम की डेबिट कार्ड, चेकबुक, पासबुक जो भी डिटेल होती है बाय पोस्ट आपके एड्रेस पर भेज दी जाती है। दोस्तों, इस आसान प्रक्रिया के माध्यम से आप 2024 में आप IDFC first bank का डिजिटल सेविंग अकाउंट ओपन कर पाएंगे। अब बात कर लेते हैं क्या ये बचत खाता ओपन करना आपके लिए सही रहेगा या फिर नहीं। तो यहाँ पे सीधी सीधी सी बात है, अगर आप दस हज़ार रुपये मेंटेन करके रख सकते हैं और आप किसी भी तरह का कोई भी चार्ज नहीं देना चाहते ऑनलाइन पैसे ऐड करने में या पैसे बैंकिंग सर्विस को शेड्यूल करने के लिए किसी भी तरह का कोई चार्ज नहीं देना हो चाहते, तो ऐसे में ये बचत खाता आपके लिए काफ़ी बढ़िया रहेगा।